तो गाइस पेश करते हैं टाटा 407 गोल्ड तो यह बहुत ही ज़ादा लेजेंडरी और पुराना ट्रक है पुराना इन दा सेंस की टाटा 407 के साथ में हमारी बच्वन की बहुत सारे यादे जुड़ीवी है और यह आज हमारे ले बहुत बढ़ा एक क्याते है न सप्राइज मतलब वह जो पुराने मूमेंट है वह कुछ इस तरीके से हैं कि घर में जब भी भी समान शिफ्ट होता था ना तो ऐसी इसी गाड़ी के अंदर हमारा समान एक जगे से दूसरी जगे जा रहा होता था और किसमत देखो आज मैं इसका व्लॉक बना रहा हूं तो आई भी मिल जाती है आप सबसे पहले शुरू करते हैं फ्रेंट से सो यह अकेली ऐसी गाड़ी मुझे देखने को मिली जिसके अंदर टाटा का लोगो ब्लाक के अंदर है जो की बहुत ही ज्यादा अच्छा लग रहा है और साथ के अंदर यहां 407 की बैजिंग है और गोल्ड की जाती है और दिखने में बहुत ही ज्यादा खूबसूरत है वही यूनीक लाइट से मगर इनको और ज्यादा अप्ग्रेड कर दिया गया है सो रिफ्लेक्टर बेस हालजन के अंदर आपको यहां पर लाइट मिल जाती है नीचे क्यूट सा हॉर्ण और उसके नीचे की तरफ यहां पर आपके पास option मिल जाता है आप इसमें fog lamp भी लगा सकते हैं यहां पर आपको reflector मिल जाता है साथी के अंदर front में यहां आप number plate लगा सकते हैं जिसके right and side आपको मिल जाता है यहां पर toeing hook अब यह जो है इसको हम हलका सा हटा देते हैं अब जैसे यह वाली जो जगे इसके उपर आप pair रखकर यहां पर pair रखके और just इस handle जो है इसको पकड़के आराम से शिशा साफ कर सकते हो बहुत ही बड़ा आपके पास में windshield मिलती है जिसकी वज़े से आपकी visibility बहुत आसान रहती है साथ में आपको dual wiper setup मिल जाता है जिसके साथ में यहां मिल जाता है ए तो आपको यहां पर मिलते है indicators सो इन indicators की वज़े से मतलब यहां देखो आप indicators हैं मगर इन indicators की वज़े से आपकी sides visibility, side visibility और जादा enhance हो जाती है साथी के अंदर यहां पर मिलती है आपको बहुत ही खुपसरत wheel arch so wheel arch के साथ में यहां पर हम बात करते हैं tire size की तो steel rim में आपको tire मिलता है मलब steel rim और tire मिलता है MRF किस वकिस गाड़ी में tire लगे वे हैं अगर मैं tire size की बात करूँ तो मुझको मिलते है 7.50 R15 sorry 16 tire मिलते है 7.50 R16 हमको tire मिलते है और company ने यह कहाए कि Tata के BS6 phase 2 में जो गाड़िया इन में low resistant tire डलेंगी जिसकी वज़े से इन गाड़ियों का mileage और जादा enhance हो जाएगा यहां पर हमारे पास आगे की तरफ quarter glasses लगे हुए जिनको आप खोल कर भार की जो ram air है वो अंदर की तरफ fresh air ले सकते हो साती के अंदर यहां पर हमारे पास 2-2 बलकि 3-3 ORVM इस तरफ लग जलने का थोड़े देर में इसके उपर भी बात करेंगे साती के अंदर आपको मिलती बहुत ही durable body body के अलावा यह open chassis में भी मिलता है जिसके उपर आप अपने इस आप से कुछ भी अगर construct करना है तो कर सकते हैं same time यहां पर आपके पास body protector मिलता है अंदर की तरफ यहां battery लग suspension मिल जाता है जिसमें यहां से मैं आपको दिखाता हूं यहां से गाड़ी में आप तीन पत्ते देख सकते हैं तो आगे की तरफ आपके पास में तीन पत्तों के साथ में suspension मिलता है और पीछे की तरफ भी आपके पास leaf spring है देखो गाइस commercial vehicle है तो इसलिए आपको leaf spring ही मिलती ह पीछे की तरफ देखो, यहाँ पर यह पत्ते लगे हुए, उसी के साथ में यहाँ पर आपके पास कुछ इस तरीके का मटगार्ड मिल जाता है, जिसकी वज़े से कीचर वगए रनना उचले, और पीछे की तरफ आपको यह गाड़ी single tire में मिलती है, same tire option के साथ में, अब जैस वैसे ही आप यहाँ से move करते हो, पीछे की तरफ आते हो, वैसे ही आपको देखेगा Tata का एक और embedded पीछे की तरफ logo, तो Tata की जस नीचे की तरफ जो लिखावा, इसकी नीचे की तरफ जो आप देखेंगे, तो बहुत अच्छे safety norm जो भारत देश में आ रहे हैं, उनमें इस को पीछे की tail lamp मिलती है, और यह legendary tail lamp है, जो की Tata की कई गाड़ियों में आ रही होती है, और बहुत ही जाद अच्छी है, ladder frame बहुत ही मोटा थिक आपको, यहाँ पे frame मिल जाता है, ऐसी कुछ आपकी गाड़ी पीछे से दिख रही होती है, और अगर मैं bucket की बात करूँ, तो क कुछ इस तरीकी की आपकी गाड़ी में bucket मिलती है, अगर side profile की बात करूँ, तो कुछ इस तरीकी की आपकी total मिलाकर गाड़ी पीछे से दिख रही होती है, अब जैसे आप आगे की तरफ चलेंगे, वैसे ही आपको यहाँ दिखेगा diesel tank, so diesel tank अब आपका plastic में आ चुका है, ज में software update हो चुका है, साथ के जिसकी वज़े से, अगर कोई भी diesel चोरी करेगा, तो यह जो उपर की तरफ sensor लगा है, यह मालिक को खबर देदेगा कि diesel चोरी हो रहा है, same time यहाँ DF tank मिलेगा, I guess यह 16 लीटर का हमारा diesel tank, मतलब DF tank हो चुका है, अब हम चलते हैं सीदे के सीदे अं से ही, यहाँ पर मिलता है आपको बहुत दी जादा अच्छा खूबसरत मचपूत डोर प्लाई, तो जो प्लाई आप देखेंगे, यह सबसे पहले हलका सा, कपड़ा जैसे soft touch material होता है, हलका फुलका वैसे वाला है, टाटा यहाँ engraved आपको दिखेगा, साथी के अंदर, शी इंगेज कर दी, आवाज आ चुकी है, अब यह हमारे पास में बहुत सारी जगे, इसमें होता है, मैगजिन, डॉक्यूमेंट, अक्वार वगरा रख सकते हैं, यहां हमारी बॉटल वगरा रख सकते हैं, अब एक और चीज, क्योंकि टाठा की गाड़ी है, और बहुत लेज कर सकते हो, टाटा ने सीटों को और जाधा कमफर्टेबल बनाया, ताकि आराम से बैठ सके, सेम टाइम यहां पर भी एक ग्राब हैंडल और पीछे की तरफ गाड़ी में आपके पास जैक रखने का यहां ऑप्शन मिल जाता है, अब हम चलते हैं सीधे की सीधे अंदर की तर गाड़ी में स्टेरिंग है, बिल्कुल कार जैसी फिलिंग वाला, बीचो भी टाटा का लोगो है, आपको हांड सुना देते हैं, सो इस तरीके का कुछ हांड सुना ही देता है, यहां पर हमारे पास यह ग्राब हैंडल आ चुका है, सेम टाइम यहां पर भी हमारे पास और है, जिसके अंदर हम छोटी मोटी चीज़े रख सकते हैं, और ऐसा गया है, आपके लिए नहीं, को पैसेंजर साइड भी ऐसा गया है, मतलब खलासी के लिए भी यहां ऐसा मिल रहा होता है, सेम टाइम यहां आपके पास में एक संशेड मिल जाता है, जिसकी वज़े से अग गाराम से यहां बैट सकते हैं, वीच वाली सीट के लिए आपके पास लैप बेल्ट का उप्शन हो चुका है, और साथी के अंदर जो ड्राइवर चलाने वाले उनके लिए आपके पास में जो टू पॉइंटर सीट बेल्ट है, वो टू पॉइंटर सीट बेल्ट का आपको option मिल जाता है यहां पर हमारे पास में fire extinguisher आ चुका है मैं वापस गाड़ी बंद कर लेता हूं और फिर थोड़ी देर में चालू करेंगे आपको इसकी आवाज भी सुनाएंगे गाड़ी आपको five-gear transmission में available हो रही होती है बहुत बड़ा आपके पास में यह shift rod है जिसकी वज का लगसा आपको texture मिल रहा होता है जो कि बहुत अच्छा है यहां पर आप छोटी-मोटी चीजे फोन वगरा रख सकते हो इधर उदर भागीगी नी बहुत ही खुबसुरत आपको गाड़ी में डैश बोर मिलता है सेम टाइम एक और इधर अच्छी चीज यह मिलती है कि आप यहां से चलके जब इधर की तरफ आओगे तो आपको बिल्कुल भी परिशानी नहीं होगी सेम टाइम यहां पर आपके पास बहुत सारी जगे मिलती है यहां पर हमारा स्पीकर का प्लेस्मेंट आ गया आगी की तरफ यहां पर हमारी वेंट आ गई और आईगेस यह व करने का बटन मिल जाता है की बैंक में यहां पर हमारा जो चारो इंडिगेटर जलते हैं उसका बटन मिल जता हमाई है Indygator पर हमारे सारे light के स्विच जिसमें Indygator deeper वगरा headlight levelizer वो सारे मिल जाते हैं जब left की तरफ आप देखते हो तो आपको wiper सारे controls मिल जाते हैं जिसके साथ में अब आपको मिलता है cruise control so cruise control का सबसे बड़ा फायदा यह है कि आगर आप इस गाड़ी को highway पर चला रहे हो अगर आपने cruise control सेट कर दिया तो उसकी वज़े से आपकी गाड़ी का mileage और जादा enhance हो जाता है साथी के अंदर जो instrument cluster है उसके अंदर right inside आपका 140 km per hour की top speed दिखती है मगर 80 से उपर आप अपनी गाड़ी को आपको यहां दिखेगी diesel exhaust fluid जो है वो आप यहां पर देख सकते हैं और उसी के साथ में क्या time है और क्या voltage दिख रहा है क्योंकि गाड़ी के अंदर इस तरीके के न heat resistance की बहुत सारी चीज़े लगाई गये और जैसे आप गाड़ी के अंदर बैठते हो वैसे भी आपको गाड़ी के अंदर बहुत सारी आवाजे नहीं सुनाई देती जोकि एक बहुत अच्छी चीज़ है अगर ड्राइव भीया गाड़ी चलाते हैं तो गाड़ी में आवाज नहीं आनी चीए अब कमपनी ने क्या-क्या बीए सिक्स में चेंजेस करें उन में से कुछ ऐसी है कि आपकी गाड़ी का एंविएच लेवल कम हो चुका है उसी के साथ के अ अब हम बात करते हैं इंजन स्पेसिफिकेशन की अब गाड़ी के अंदर आपको 3000 CC मतलब अगर बिल्कुल एक्जेक्ट बोले तो 2956 CC का इंजन मिल रहा होता है जो की 100 PS पावर जन्रेट कर रहा होता है साथी के अंदर 300 nm टॉर्क जन्रेट कर रहा होता है गाड़ी के अंद का आपको diesel टैंग मिल रहा होता है अगर deck length की बात करूं तो 252529.84 mm की आपको गाड़ी के अंदर deck length मिलती है और gradability की बात करूं तो 40% आपको गाड़ी में gradability मिलती है बहुत अच्छी बात यह है गाड़ी के अंदर की अब आपकी जो गाड़ी है इसकी performance और जादा enhance हो गई सब्सक्राइब कर दीजेगा और मिलेंगे किसी ना किसी और टॉपिक पर जो कि आप नीचे लिख कर देंगे तब तक कीप वाचिंग कीप सपोर्टिंग बाई-बाई